नमश्कार दोस्तों हाज मैं दिल्ली वालों को एक नीले ग्रिगिट की कहानी सुनाने वाला हूं सुनिए ना आपने सुनिए यह ना दस ते एक नीला ग्रिगिट था वैसे तो ग्रिगिट जब चाहे कलर चेंज कर लेता है लेकिन उसका जो स्थाई कलर था वो नीला था वो एक नीला ग्रिगिट था हर बात पर रंग बदलता हर बात पर यूटर्म ले ले लेता गलती से दोस्तों उसका मनुश्य का रूप में जन्म हो गया हर्याना के अंदर वो नीला ग्रिगिट मनुश्य का रूप लेके पैदा ह गया बच्पन से हर बात पर यू टर्म लेता था ट्रैफिक वाले भी कभी मिलते थे तो उसको कभी रास्ता नहीं बताता था लोग कहते थे तू तो यू टर्म नहीं लेगा धिरे धिरे उसने आई आई टी में सिफारिश लगवा के एडमिशन लिया दोस्तों और फिर वो एक आई आरेस की नौकरी पे लग गया लेकिन नौकरी पे रहते वे उसने किसी भी भरष्ट व्यक्ति के विरुद छापा नहीं मारा कभी भी ऐसा नीला गिर्गिट था दोस्तों बढ़ते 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 फिर उसने एक बज़र्ग आदमी को इसने राम नीला मैदान होता कोई लात मार दी दोस्तों नीले की क्योंकि वो गिर्गिट था गिर्गिट के तत्व उसके अंदर अभी भी बचे हुए थे मनुष्य गरूप में नीला गिर्गिट था वो गाड़ी भी नीले रंकी रखता था हाहाहा उस नीले गिर्गिट का करियर आगे बढ़ गया धीर धीरे धीरे उसने अपना एक दल बना लिया और वो एक शहर में चुनाव लड़ने लगा राजधानी जो एक देश की थी उसका एक शहर था वो एक शहर था उसमें चुनाव लड़ने लगा फिर उसका एहंकार इतना जादा बढ़ गया दोस्तों चूंकि वो उसने पैसे वाल लड़ने की सोची। दोस्तों आखिरकार वो गरीब āशाय वाला जीत गया और नीला गृर्गीट हार गया। गरीब āशायवाला देश शुरू कर दिया हाँ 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 सातियों बड़ा पढ़ा लिखा समझदार था किसी फाइल पे साइन नहीं करता था जो भी मंतरी उसको लगता कि मेरा ये मंतरी अच्छा पैसा कमा रहा है अच्छा नाम कमा रहा है उसके करप्शन वाली फाइल पे साइन करवा के उन उनका एक नेता तो हिंदूओं के उपर बं फैकता वह पकड़ा गया छट के उपर से लेकिन नीले गिरिगिट के शरम नहीं आई क्योंकि उसके अंदर तक कुंठा थी वो दुखी था अंदरी अंदर तिल मिलाता था कि एक चाये वाले से मैं राजा हार गया एक शहर का राज को बगेरों कोई कठा करने की कोशिश करने लगा कि कोई कोई सारे मिलके हम उस चाये वाले को हरा देने लेकिन दोस्तों देखते ही देखते इस नीले गिरिगिट की एक राज्य में सरकार बन गई वहां उसने एक हाज से कलाकार का सहरा लिया सरकार बनाने के लिए और देख ही दुआ कि अरे ये क्या हुआ फिर उसने जब उस हास्य कलाकार को एक राज्य का राज्या बनाया तो अभी सारे देवताय कठे हो गए उपर सारे देवताय कठे हो गए उन लोगोंने मीटिंग की और एक भविश्यवानी चोड़ेगा आप मुझे बताओ दोस्तों आप उस भ्रस्ट निले गिर्गिट के साथ हो जो मंदिरों के सामने स्कूलों के सामने शराब की दुकाने खोलने लगा वो धिली शर्ट पहनता था लोग उसका मतलब नहीं समझते थे बाद में पता लगा के धिली शर्ट का मतलब मैसिज था कि इसके अंदर कितनी भी शराब छिपा के ले जाई जा सकती है तो आप मुझे बताना दोस्तों दिल पे हाथ रखके बताना वो निला गिर्गिट बच्चों की कसम भी खा लेता था ज्योंकि वो गिर्गिट था बदल जाता था एक मिनिट वो निला गिर्गिट सब को यह बोलता था मैं आपका बेटा हुना मैं आपका भाई हुना